नमस्ते सभी को, सभी का स्वागत है। नमस्ते गोपाल भैया।
नमस्ते दीदी। तो नमस्ते सभी को, सभी का स्वागत है इस मॉर्निंग सेशन में, सुबह के सत्र में, जिसमें हम अभ्यास कर रहे हैं स्वयं से स्वयं को देखने का। तो एक बार मैं ब्रीफली स्टेप्स रख देता हूँ, फिर आपके जो ऑब्जर्वेशन होंगे उसको हम सब लोग सुनेंगे। तो बेसिकली हम लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं स्वयं को, चैतन्य इकाई से चैतन्य इकाई को, है ना। और ऑब्जर्व करने का मोटिवेशन ये है कि जो भी हमारा सुख दुख है वो कल्पनाशीलता में ही हो रहा है, कॉन्शियसनेस में ही हो रहा है। तो बेसिकली हम ऑब्जर्व करके ये समझना चाह रहे हैं कि हमारे सुख की निरंतरता जो हमारी चाहना है और जब हम जीने जा रहे हैं इसमें जो गैप आ जा रहा है ये क्यों आ जा रहा है। तो इसलिए हम अपनी कॉन्शियसनेस को ऑब्जर्व कर रहे हैं, ऑब्जर्व करके समझने की कोशिश कर रहे हैं कि चाहना तो निरंतर सुखपूर्वक जीने की बनी है, तृप्तिपूर्वक जीने की बनी है, लेकिन जब जीने जाते हैं तो कुछ अन्यथा भाव स्टार्ट हो जाता है, अन्यथा निर्णय हो जाते हैं। तो ये अन्यथा क्या हो जाता है इसको हम लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं और इसी के लिए हम लोग अपनी कॉन्शियसनेस को देख रहे हैं। तो कॉन्शियसनेस को जब देख रहे हैं तो स्टेप वन टू सिक्स हम लोग बात कर रहे हैं। तो वन में हम लोग ये बात कर रहे हैं कि जस्ट ऑब्जर्व करना है, जैसा हो रहा है वैसा देखना है, जो दिख रहा है उसी को पहले देखना है। देखते देखते हमारी सूक्ष्मता बढ़ने लगेगी, तो जो सूक्ष्म क्रियाएँ हैं वो भी हमको दिखना शुरू होंगी, है ना। तो सबसे पहले हम लोग ने देखा कि आशा दिखना शुरू हो गई, फिर उसके पीछे का विचार, फिर उसके का भाव। भाव को देखेंगे तो बीज रूप में भाव है जिससे हमारा विचार स्टार्ट हो जाता है ना, फिर वो कल्पनाशीलता में फैलने लगता है, फिर हमारे व्यवहार कार्य का आधार बन जाता है। तो स्टेप वन में हम लोग देखने की सूक्ष्मता को बढ़ा रहे हैं बिना रिएक्शन दिए कि कितना सूक्ष्मतम क्रिया हम अपने में देख सकते हैं। और बार बार हम लोग इस बात पर ध्यान दे रहे हैं कि रिएक्शन नहीं करना है, क्योंकि रिएक्शन करते हैं तो अन्यथा जो हमारे संस्कार हैं, मान्यताएं हैं, वो सब है ना ट्रिगर हो जाती हैं और फिर उनको संभालना एक और काम हो जाता है। तो हम लोग रिएक्शन नहीं करने को कह रहे हैं, लेकिन इवेल्युएट करने को कह रहे हैं, मूल्यांकन करने को कह रहे हैं। तो जब हम अपने को ऑब्जर्व कर रहे हैं, है ना, तो इस बात पर भी हम लोग ध्यान दिला रहे हैं कि जब ऑब्जर्व करना है तो केवल तभी ऑब्जर्व नहीं करना है जब हमारे में कुछ अन्यथा चल रहा है। जब सामान्य भी चल रहा है तब भी हमको अपने ऑब्जर्वेशन को बनाए रखना है ना। तो सामान्य से सामान्य चीज़ें जब हम कर रहे हैं, इंटरेक्शन कर रहे हैं, कम्युनिकेशन कर रहे हैं, तब भी हमको अपने में ये बनाए रखना है कि हमको अपने में ध्यान देना है, क्या चल रहा है उस पर ध्यान देना है।
तो इस तरह से हम लोग ऑब्जर्वेशन की प्रक्रिया को सूक्ष्म कर रहे हैं, शार्प कर रहे हैं, और उसमें जो सूक्ष्म क्रियाएँ चल रही हैं उसमें धीरे धीरे हम बढ़ रहे हैं। टू थ्री में फिर हम मूल्यांकन कर रहे हैं, स्टेप टू थ्री में, कि जो भाव हम देख पा रहे हैं वो हमको सहज स्वीकार है कि नहीं है, हम उसकी निरंतरता चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं। और जब ये कर रहे हैं तो भी हम रिएक्शन नहीं दे रहे हैं, सिर्फ पूछ रहे हैं कि मैं सहज हूँ इस भाव के साथ कि असहज हूँ, ये भाव मेरे लिए सुखद है कि दुखद है, सिर्फ पूछ रहे हैं। इतना पूछने के साथ जब स्टेप फोर कर रहे हैं तो स्टेप फोर में हम ये देख रहे हैं कि अब ये जो मेरे में चल रहा है, सहज या असहज, दोनों ही स्थिति में, सही भाव चल रहा है या अन्यथा भाव चल रहा है, दोनों ही स्थिति में हम अपने से पूछ रहे हैं कि इसका निर्णय किस आधार पर हो रहा है, ना? इसका निर्णय ले कौन रहा है। अभी तो हम यही पूछ रहे हैं, बाहर की परिस्थितियों से हो रहा है, दूसरे व्यक्ति से हो रहा है, या मैं निर्णय ले रहा हूँ। तो एक बार ये स्पष्ट हो जाए कि मैं निर्णय ले रहा हूँ, फिर स्टेप फाइव और सिक्स हमारे लिए यूजफुल है। अगर ये क्लियरिटी नहीं बनी है और हमको लग रहा है अभी भी बाहर से ही तय हो जा रहा है, तो हमारा स्टेप फाइव और सिक्स पे फिर ध्यान नहीं जाएगा। क्योंकि अगर मेरे में इंप्रेशन चला गया कि बाहर की परिस्थितियों से हो रहा है तो मैं बाहर की परिस्थितियों को ठीक करने में लग जाऊंगा। अगर मेरे में इंप्रेशन चला गया कि दूसरे व्यक्ति के कारण मेरे में अन्यथा भाव आ रहे हैं, तो मैं दूसरे व्यक्ति को ठीक करने में लग जाऊंगा। जब ये बात आएगी कि नहीं, मेरे भाव का जो निर्णय ले रहा हूँ ये मैं ही ले रहा हूँ, बाहर चाहे कुछ भी हो रहा हो, मेरे में इसीलिए स्टार्ट हुआ है क्योंकि मैंने निर्णय लिया है, ये बात क्लियर हो जाए तब स्टेप फाइव और सिक्स एक महत्वपूर्ण स्टेप हो जाती है। तो एक बात ये क्लियर हो गई कि निर्णय मैं ही ले रहा हूँ, तब हम लोग स्टेप फाइव में अब इस बात को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि चाहता तो मैं निरंतर सुखपूर्वक हूँ, निरंतर तृप्तिपूर्वक हूँ, फिर निर्णय जब ले रहे हैं तो अन्यथा क्यों हो जा रहा है। तब हम ये देख पा रहे हैं कि अन्यथा इसलिए हो जा रहा है कि निर्णय किसी मान्यता के आधार पर हो रहा है, समझ के आधार पर नहीं हो रहा है। समझ मतलब वास्तविकताओं को समझना। एक बार ये क्लियर हो जा रहा है कि भाई मान्यताओं के आधार पर हो रहे हैं, चाहे मेरी स्थिति अभी सही हो चाहे सही ना हो, दोनों स्थिति में अगर हम ये देख पा रहे हैं कि समझ के कारण हो रहे हैं कि मान्यताओं के कारण हो रहे हैं, तो समझ के कारण अगर निर्णय हो रहे हैं तो उससे जो भाव बनेगा वो अपने में स्थिर रहेंगे, उसमें निश्चितता रहेगी, उसकी तृप्ति मिलेगी, उसकी निरंतरता बनेगी, वो बाहर की परिस्थिति या व्यक्ति से प्रभावित नहीं होंगे क्योंकि वो वास्तविकताओं को समझने के आधार पर बन रहा है। लेकिन अगर निर्णय किसी मान्यता से हो जा रहा है ना? और मान्यता जो हमारी है वो वास्तविकताओं से मैच कभी कर रही होगी, कभी नहीं कर रही होगी, तो उसमें निश्चितता नहीं बनती है। कभी भी हम दुखी होने का निर्णय ले लेते हैं, कभी भी विरोध करने का निर्णय ले लेते हैं, है ना, कभी संबंध का पूर्वक जीने का निर्णय लेते हैं, उसमें निश्चितता नहीं बनती है। अब ये निश्चितता नहीं बनती है, यही हमको परेशान करती है, क्योंकि यही हमारी जो चाहना है निरंतर सुखपूर्वक जीने की, और ये जो अनिश्चितता मेरे में है मान्यताओं के कारण, ये गैप हो गया है। इसी को हम लोग लेवल वन में what I am and what I really want to be, जैसा मैं हूँ और जैसा मैं होना चाहता हूँ, उस फॉर्म में हम लोग बोल लेते हैं। तो होना मैं कैसा चाहता हूँ? निरंतर सुखपूर्वक जीना चाहता हूँ, संबंध पूर्वक जीना चाहता हूँ। अभी मैं हूँ कैसा? तो अभी जब मैं निर्णय ले रहा हूँ तो मान्यताओं के आधार पर निर्णय हो जाते हैं, मान्यताओं में कोई निश्चितता नहीं है। तो जब निश्चितता नहीं है तो निर्णय कभी सही के अर्थ में हो जाता है, कभी सही के अर्थ में नहीं होता है, कभी संबंध के अर्थ में हो जाता है, कभी विरोध के अर्थ में हो जाता है, कभी द्वेष के अर्थ में हो जाता है, कभी स्नेह के अर्थ में हो जाता है। तो स्टेप फाइव में हमको ये क्लियर हुआ कि जैसा मैं हूँ उसको देखने जा रहे हैं, तो अभी मैं बहुत सारी मान्यताओं से गवर्न होता हूँ और उन मान्यताओं को हमने ठीक से एवेल्युएट भी नहीं किया अभी। तो फिर हमारे में प्रश्न बनता है, तो फिर किस आधार पर निर्णय लें जिससे निश्चितता बनी रहे? तो हमारी एक आवश्यकता बनेगी कि समझ के आधार पर निर्णय लेना अब हमारी आवश्यकता है। तभी ये जो गैप है what I am, what I really want to be, naturally want to be, ये खत्म होगा। तो स्टेप फाइव से इस बात का आवश्यकता बनती है कि अब वास्तविकताओं को समझना जरूरी है, और उन वास्तविकताओं के आधार पर जो भाव होगा वो हमारे लिए निरंतर होगा, निश्चित होगा। तो स्टेप फाइव में देखेंगे तो सही भाव और सहज भाव को सुनिश्चित करने के लिए और उसके आधार पर सुख को सुनिश्चित करने के लिए सही समझने की आवश्यकता है। इस बात की हमको आवश्यकता लगती है। तो बेसिकली देखेंगे इस स्टेप से ये आवश्यकता बन रही है कि अब हमारे लिए समझना जरूरी है, है ना। तो हम स्टेप वन से होते हुए अगर फाइव तक यहाँ तक ठीक से पहुँच पा रहे हैं, तब हमको समझना एक आवश्यकता दिखने लगेगी। और एक बार मुझे ये आवश्यकता दिखने लगेगी फिर तो ध्यान जाना सहज बात है, क्योंकि जो मुझे आवश्यक लगता है उस पर हमारा ध्यान जाता ही है, जो मुझे इंपॉर्टेंट लगता है उस पर हमारा ध्यान जाता ही है। अब स्टेप सिक्स में ये बात कर रहे हैं कि जब समझना है तो हम ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे लिए कौन सा भाव सहज है, किन भावों की हम निरंतरता चाहते हैं। संबंध का भाव, विरोध का भाव, व्यवस्था का भाव, अव्यवस्था का भाव, सह अस्तित्व का भाव या संघर्ष का भाव। अब हम अपने से ये समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो जब ये अपने से पूछ रहे हैं फिर से, तो हम देख पाते हैं कि आंसर तो यही आ रहा है, संबंध का भाव, संगीत का भाव, सह अस्तित्व का भाव, इन्हीं भाव की निरंतरता चाहते हैं।
जब ये क्लियर हो गया, इन्हीं भावों की निरंतरता चाहते हैं, तो सिक्स बी में अब हम ये कर रहे हैं कि इन भावों को सुनिश्चित करने के लिए मुझे सहअस्तित्व, व्यवस्था और संबंध, इसको समझने की आवश्यकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सहअस्तित्व के अनुभव की आवश्यकता है, संगीत व्यवस्था के बोध की आवश्यकता है, और संबंध और संबंध में भागीदारी के चिंतन की आवश्यकता है। अब ये तीनों मेरी आवश्यकता हो गया है, इसलिए अब मैं ध्यान जो है सहअस्तित्व, व्यवस्था और संबंध पर दूंगा। इसके साथ मैं चीज़ों को देखूंगा तो चीज़ों के लिए जो भागीदारी है उस भागीदारी के अर्थ में मैं चिंतन कर पाऊंगा। इतनी बात हम लोग स्टेप वन से लेकर सिक्स तक कर रहे हैं, है ना। और उसको इसी डायग्राम के थ्रू रखा हुआ है कि जो नीचे वाला डायग्राम देखेंगे तो जब तक हमारा ध्यान सहअस्तित्व, व्यवस्था, व्यवस्था में भागीदारी पे नहीं गया है तो हमारे में कुछ भी मान्यता स्टार्ट हो जाती है, है ना। कुछ मान रखा है पहले से, नई मान्यता भी बनती रहती है और उसी के आधार पर हमारा चित्रण बनता रहता है। फिर हम उसको कल्पनाशीलता में फैलाते रहते हैं। अब वो पूरा हो जाए उसकी आशा हम बाहर से करने लगते हैं। लेकिन अगर सहअस्तित्व, व्यवस्था और संबंध पर ध्यान चला जाए, अब हमारे चित्रण में जो फैलेगा वो व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी। अब भागीदारी के अर्थ में हमारा चित्रण चलेगा, उसको कैसे पूरा हो जाए भागीदारी, उसके अर्थ में विचार चलेगा और उसके लिए जो करना है उसका हम सिलेक्शन करेंगे। तो अब हम बाहर से मुक्त हो गए। अब हमारे में एक आधार बन जाता है कि अब हमारे सुख की निरंतरता हो सकती है। तो सहअस्तित्व, व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी अभी हमारी आवश्यकता बन गया है। अब इस पर ध्यान देना ही है, तभी मेरे सुख की निरंतरता हो पाएगी। ये मेरे में अगर क्लियर हो गया है तो अब मेरा हर पल हर क्षण, चाहे सामान्य घटना हो चाहे असामान्य घटना हो, चाहे मेरे अनुकूल कुछ हो रहा हो बाहर, चाहे मेरे प्रतिकूल कुछ हो रहा हो, हमारा ध्यान व्यवस्था से शुरू होगा, सहअस्तित्व से शुरू होगा और उस परिस्थिति में हमारी क्या भागीदारी होगी व्यवस्था के लिए, बड़ी व्यवस्था के लिए, उस पर हमारा ध्यान जाएगा। इतना बना रहेगा तो हमारी तृप्ति वाला कार्यक्रम बना रहेगा, हमारी तृप्ति होने लगेगी, क्योंकि अब मेरे में जो चल रहा है वह सहअस्तित्व, व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी के अर्थ में चल रहा है। इसके अर्थ में जो मुझे करना है उसका मैं विचार फैला रहा हूँ और इसके अर्थ में जो कर सकता हूँ उसका मैं सिलेक्शन कर रहा हूँ। तो अब मेरा जो फैक्टर है ना, भाव का, मोटिवेशन का, वो बी वन ब्लॉक से बी टू की तरफ जा रहा है। लेकिन नीचे वाले डायग्राम में देखेंगे, अगर ये ध्यान नहीं है सहअस्तित्व, व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी, तो हमारा मोटिवेशन बाहर से बना रहता है। तो बाहर कुछ अच्छा होता है तो हम कुछ करते हैं, बाहर कुछ अच्छा नहीं होता है तो नहीं करते हैं। तो इसमें अनिश्चितता बनी रहती है।
इतनी बात हम लोग अभी स्टेप सिक्स तक हम लोग कर रहे हैं, है ना। उसी के लिए कुछ उदाहरण भी यहाँ पर रखे हुए हैं, मैं बस पढ़ लेता हूँ, फिर आपके ऑब्जर्वेशन से देखेंगे हम लोग, शुरू करेंगे। तो उदाहरण के लिए हम देख सकते हैं कि संबंध का भाव हमें सहज स्वीकार है, है ना। और एक क्षण के लिए भी अगर किसी के प्रति विरोध का भाव आता है तो मुझे सहज स्वीकार नहीं होता है। ये हम सीधे सीधे देख भी सकते हैं, है ना, आफ्टर थॉट के रूप में भी देख सकते हैं। और अगर हमारी देखने की सूक्ष्मता बढ़ रही है तो सीधे सीधे भी हम देख सकते हैं कि सीधे सीधे भी हम देख सकते हैं कि अब ये जो भाव आ रहा है ये मुझे सहज स्वीकार नहीं है। जैसे ही अन्यथा भाव आता है उस क्षण मैं दुखी होने लगता हूँ। ये डायरेक्टली भी दिख सकता है और आफ्टर थॉट के रूप में भी दिख सकता है। तो हमारा ध्यान बना रहेगा तो हम डायरेक्टली भी देख सकते हैं, नहीं ध्यान बना रहेगा तो आफ्टर थॉट के रूप में देख सकते हैं। उसी प्रकार हम ये भी देख सकते हैं कि सहज रूप में तो हमें सह अस्तित्व का भाव ही स्वीकार होता है। यदि एक क्षण के लिए भी संघर्ष का भाव आता है तो मुझे स्वीकार नहीं होता है और उस क्षण भी मैं दुखी हो सक होता हूँ, है ना। भले ही हम बच्चों को किसी कारणवश ये समझा रहे हो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, प्रकृति विकास के सिद्धांत के नाम पर, लेकिन ध्यान से देखने जाएंगे तो पूरे अस्तित्व में व्यवस्था है, सह अस्तित्व है। इतने के साथ हम लोग इस होमवर्क पर काम कर रहे हैं कि मेरे अंदर हर मनुष्य के प्रति हर क्षण संबंध का भाव बना रहता है कि नहीं, इसको देखें। जब मेरे अंदर संबंध का भाव रहता है तो बाहर की घटनाओं का मेरे ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आज मेरे अंदर संबंध का भाव है, है ना, और हमारे घर का ही कोई मेंबर हमारे पास भाग के आ रहा है, बच्चा भाग के आ रहा है, तब हम उससे किस तरह से इंटरेक्शन करते हैं। और जब मेरे अंदर किसी के लिए विरोध का भाव होता है और जब वो बच्चा मेरे पास आ रहा है तब हम कैसे इंटरेक्शन करते हैं, इस चीज़ को हम सीधे सीधे देख सकते हैं, है ना। तो जितनी बात यहाँ पर हो रही है वो बहुत सामान्य घटनाओं के साथ देखा जा सकता है कि हमारे ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। और हमारे में जब भाव ठीक रहता है तो बाहर की घटनाओं को हम कैसे टैकल करते हैं, ये हमको आराम से डिफरेंस दिख सकता है। तो हर एक के प्रति संबंध के भाव हो सकता है मेरे में, इसको देखने का हम प्रयास कर सकते हैं। हमको ये देखना है कि हर क्षण मेरे में व्यवस्था का भाव बना हुआ है क्या। जब मेरे अंदर व्यवस्था का भाव बना रहता है तो बाहर की घटनाओं का मेरे ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है। जब मेरे अंदर व्यवस्था के भाव को देखने का हम प्रयास करते हैं तो क्या होता है, देखें कि क्या मेरे अंदर हर क्षण सह अस्तित्व का भाव बना रहता है। हमको देखना है कि जब मेरे अंदर सह अस्तित्व का भाव बना रहता है तो बाहर की घटनाओं का मेरे ऊपर क्या प्रभाव पड़ा पड़ता है। अपने अंदर सह अस्तित्व के भाव को देखने का हमको प्रयास करना है। तो ये होमवर्क के रूप में लिखा हुआ है, है ना, जिसकी हम लोग बात बार बार एक एंगल से दूसरे एंगल से कर ही रहे हैं कि देखने का काम तो अपने में करना है है ना। तो इतने के साथ हम लोग स्टेप वन टू सिक्स पर काम कर रहे हैं। काम चैतन्य इकाई में कर रहे हैं, लेकिन स्टेप बाय स्टेप बढ़ रहे हैं। स्टेप बाय स्टेप बढ़ेंगे तो हर स्टेप की एक महत्वपूर्ण भूमिका है जो हमारा ध्यान और डीपर करती है, हमारे में और गहराई से देखने में हेल्प करती है। लेकिन अल्टीमेट बात तो यह है कि हम जितना सूक्ष्म होकर देख सकते हैं अपने में, उतना ही बाहर हम स्थूल के साथ सूक्ष्म को भी देख पाएँगे। अगर हम अपने में सूक्ष्म नहीं हो क्रियाओं को देख पा रहे हैं तो बाहर हम केवल स्थूल को ही देख पाएँगे और बहुत ही स्थूल चीज़ों के आधार पर हम निर्णय ले लेते हैं। तो जैसे जैसे मुझे अपने में सूक्ष्मता दिखेगी, अपने में सूक्ष्म क्रियाओं पर ध्यान जाएगा, तब हम बाहर भी स्थूल को सूक्ष्म क्रियाओं के साथ देख पाएँगे। फिर दोनों तरफ ध्यान बना रहेगा। इतनी बात हम लोग स्टेप वन से लेकर सिक्स तक कर रहे हैं। बताइए अब इसमें अगर हमारा कोई ऑब्जर्वेशन है कल से आज तक तो उसको हम लोग शेयर कर सकते हैं। नमस्ते भैया।
हाँ नमस्ते भैया।
जी।
आ, भैया ये आ, जैसे हम कल ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रहे थे, तो जैसे सह अस्तित्व की जब हम बात करते हैं कि अस्तित्व सह अस्तित्व पूर्वक है, तो भैया क्या सह अस्तित्व का जो रिफ्लेक्शन हम जब बोलते हैं कि संबंध का भाव आता है दूसरे मानव के साथ या पदार्थ के साथ, उसका संरक्षण संवर्धन और अ, सदुपयोग की बात आती है, तो ये चीज बस पाई जाती है। मतलब जैसे अगर अ, एक इकाई दूसरे इकाई के साथ, एक इकाई अगर स्पेस के साथ अ, सह अस्तित्व में है और अ, दूसरी इकाई भी अ, उसी स्पेस के साथ सह अस्तित्व में है, और इसलिए एक इकाई दूसरी इकाई के साथ सह अस्तित्व में है, इसका यह अर्थ निकलता है, मतलब मीन टू से कि उसके बीच में संबंध का भाव होगा। इज इट ट्रू? मतलब अ, उसमें सह, जैसे बोलते हैं ना कि अस्तित्व सह अस्तित्व पूर्वक है, तो इस बात का ये अर्थ निकाला जाए कि जो अस्तित्व है उसमें संबंध का भाव है उस तरीके से, और उससे अगर अन्यथा होगा तो अ, वही हमारे दुख का कारण बनता है। ऐसा है भैया?
जी, तो चैतन्य इकाई के रेफरेंस में देखेंगे तो ऐसा ही है कि जैसे ही हम अस्तित्व के अन्यथा सोचेंगे हमारे में अनकंफर्टेबिलिटी होने लगती है, है ना। तो जैसे हम आपसे पूछते हैं कि हमको क्या सहज स्वीकार है, विश्वास का भाव कि अविश्वास का भाव? तो जब विश्वास का भाव सहज स्वीकार होता है तो हम दूसरे के साथ अस्तित्व को देख पा रहे हैं, इसका मतलब तो हम सहज रहते हैं। अविश्वास का भाव है तो हम दूसरे पे शंका कर रहे हैं, यानी कि उसके साथ अस्तित्व को नहीं देख पा रहे हैं, तो हम अपने में परेशान होते हैं।
इसी तरह सम्मान का भाव कि अपमान का भाव, तो जब सम्मान का भाव हम पूछते हैं अपने से तो उसके साथ कॉम्प्लीमेंटरिटी देख पाते हैं, पूरकता देख पाते हैं, पूरकता देख पाते हैं तो सहअस्तित्व को देख पा रहे हैं, तो फिर से हम कंफर्टेबल होते हैं।
अच्छा।
अपमान का भाव जब भी अपने में आता है तो हम उसके साथ पूरकता नहीं देख पा रहे, यानी कि सहअस्तित्व नहीं देख पा रहे, तो फिर से परेशान होने लगते हैं। तो जितने भी भाव भी हम पढ़ रहे हैं, है ना, वो सहअस्तित्व के अर्थ में जब जब भाव बनेंगे हमारे में तो हम आराम में रहेंगे, अन्यथा बढ़ेंगे तो हम परेशान होंगे।
अच्छा भैया। हम्म। और ये संबंध के भाव हैं वो अस्तित्व का रिफ्लेक्शन है।
क्योंकि जी, ये सहअस्तित्व ही चैतन्य चैतन्य इकाई में संबंध के भाव में हमको दिखता है आराम से, प्रकृति में परस्पर पूरकता के रूप में दिखता है, है ना। मनुष्य में चैतन्य इकाई और जड़ इकाई के सहअस्तित्व के रूप में दिख रहा है, चैतन्य इकाई चैतन्य इकाई में संबंध के रूप में दिख रहा है, चैतन्य इकाई जड़ इकाई में संबंध के रूप में दिख रहा है। इसीलिए जब भी आपसे पूछेंगे कि क्या सहज स्वीकार है, प्रकृति का नर्चरिंग करना या डैमेज करना, आंसर नर्चरिंग ही आएगा, भले हम संस्कार बस कुछ भी कर रहे हो, क्योंकि वही हमको सहज स्वीकार है जो सहअस्तित्व पूर्वक है, है ना।
जी जी।
तो इसीलिए अगर वर्कशॉप में भी देखेंगे, जो बहुत सामान्य क्वेश्चन भी हमको लगते हैं, जब हम छोटे-छोटे क्वेश्चन पूछते हैं U H V one, U H V two में कि क्या सहज स्वीकार है, शरीर का नर्चरिंग करना, पोषण करना या शरीर को डैमेज करना, तो सहज आंसर आता है पोषण करना।
अच्छा।
क्योंकि पोषण करने का मतलब ही यही है, अब हम शरीर के साथ सहअस्तित्व को, सहअस्तित्व को स्वीकार रहे हैं। तो जब भी हम सहअस्तित्व को स्वीकारेंगे तो हम अपने में कंफर्टेबल रहेंगे, जब भी हम सहअस्तित्व को नहीं स्वीकारेंगे तो हम अपने मन कंफर्टेबल रहेंगे,
जी जी।
है ना। तो जब भी आप किसी के लिए विरोध का विचार करेंगे, देख लेंगे, समझ लेंगे, बताएंगे इसको, अब आप परेशान होने लगेंगे क्योंकि आप सहअस्तित्व नहीं स्वीकार पा रहे हैं।
तो तो भैया जिस जिनका विरोध करना या दूसरे से बदला लेना, जिसका लाइफ स्टाइल हमने देखा है कुछ लोगों का कि वो बदला लेते हैं, कोई बात उनके खिलाफ कोई कर दिया तो वो, वो तो दो दिन किया, वो उसके साथ बीस साल लगे रहेंगे विरोध भाव में। तो इसका मतलब फिर तो उनकी तबीयत खराब हो जाएगी क्योंकि लगातार वो दुख में रह रहे हैं।
ये तो है ही, तो हम लोग अपने से ही देख सकते हैं। हम क्षण भर के लिए अगर अपने में विरोध का भाव आता है तो हमारी क्या स्थिति होती है, है ना। आपको बहुत सारा डाइवर्जन लेना पड़ता है उस स्थिति से निक-, अ, बचने के लिए। अगर आप उस स्थिति में है, विरोध के भाव की स्थिति में, तो बहुत सारा डाइवर्जन लेंगे, फिर आप परेशान बने रहते हैं अंदर में। ऐसे ही दूसरे का भी है, नियम तो नियम ही है, जो चैतन्य इकाई है, चाहे मेरे में विरोध का भाव आए चाहे दूसरे में विरोध का भाव आए, विरोध के भाव के साथ परेशान तो हम बने रहेंगे। फिर उसका जो शरीर पर प्रभाव आएगा, है ना, वो एक अलग इम्पैक्ट है। तो ये तो दूसरे में भी होगा, मेरे में भी होगा।
भले ही दूसरा अहंकार बस हमको बताए नहीं। जैसे घर में भी आप देखेंगे ना, कभी-कभी किसी बात से हम हट हो जाते हैं तो विरोध का भाव आ जाता है, लेकिन हम बताते नहीं हैं।
हम्म।
लेकिन बताते भले ही ना हो, लेकिन अंदर अंदर क्या स्थिति रहती है।
हाँ, वो, वो हाँ, देखा जाए भैया तो, हाँ देखा जाए तो वो ना वो एक्चुअली संकोच की बात रहती है कि यार ये कैसे बताएँ कि तुम्हारे इस तरीके से हम चिढ़ गए, या मुझे आप ऐसा लगा कि आपने मुझे अंडर एस्टिमेट किया, तो वो अपनी कमजोरी फिर आदमी बताना नहीं चाहता है। ये
नहीं नहीं, वही तो बात है, कमजोरी नहीं बताना चाहता है क्योंकि संबंध के भाव से नहीं देख पा रहा है, उसको अंदर भय है मैं कमजोरी बताऊँगा और ये फायदा उठाएगा। विश्वास के भाव के साथ भय नहीं है। जब मेरे में विश्वास का भाव बना हुआ है, सम्मान का भाव बना हुआ है, स्नेह का भाव बना हुआ है, उसके साथ मैं उससे आराम से बात कर पाऊंगा, अपनी बात कह पाऊंगा। ये सब नहीं कह पा रहा हूँ, इसका मतलब अभी ये आश्वस्ति नहीं बन पा रही है कि ये मेरा पूरक होगा कि नहीं होगा, सम्मान के भाव की आश्वस्ति नहीं बन पा रही है, है ना। तो ये आश्वस्ति नहीं हो पा रही इसलिए हम नहीं कह पा रहे हैं।
भैया आप अच्छा भैया, आश्वस्ति बनाने के लिए या होने के लिए क्या जरूरत होती है?
जी, तो उसी के लिए हम लोग ये भैया स्टेप कर रहे हैं कि हमको ये दिख जाए सह अस्तित्व व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी, है ना। तो हमको जब अस्तित्व से स्टार्ट करेंगे तो हम विश्वास के भाव से स्टार्ट करेंगे, विश्वास के भाव से स्टार्ट करेंगे तो दूसरे की चाहना पर हमारा ध्यान जाएगा, चाहना पर ध्यान जाएगा तो हमको ये क्लियर हो जाएगा कि ये भी विश्वास के भाव से ही जीना चाहता है, मैं भी विश्वास के भाव से ही जीना चाहता हूँ। संस्कार बस इससे कुछ स्लिप हो रहा है, है ना। तो ये विश्वास के भाव को देखेंगे तो चाहना पर ध्यान जाएगा, और चाहना पर ध्यान बना रहेगा तो विश्वास का भाव बना रहेगा। उससे हम जो बात करेंगे वो व्यक्ति स्वीकारता है। अभी हम चाहना पे संदेह करके स्टार्ट करेंगे तो हम भी फियर में रहेंगे, पता नहीं मेरी बात को कैसे लेगा। तो कम से कम हम विश्वास के भाव से स्टार्ट कर सकते हैं, उसकी योग्यता का सही आकलन कर सकते हैं, उसके लिए पूरक हो सकते हैं। ये तो जो नौ भाव हम लोग युएचव्ही वन में पढ़ते आ रहे हैं, है ना, वो तो यही पढ़ते आ रहे हैं कि चाहना पे ध्यान देंगे तो विश्वास का भाव बनेगा, उसको अपने जैसा देख पाएंगे और पूरक हो पाएंगे तो सम्मान का भाव बनेगा, चैतन्य इकाई के रूप में उससे रिलेटेड फील कर पाएंगे तो स्नेह का भाव बनेगा, उसके शरीर की नर्चरिंग पर ध्यान जाएगा तो ममता का भाव है अपने में।
जी।
तो वो पूरे युएचव्ही वन और टू में हम लोग यही पढ़ते ही पढ़ा ही हम लोग ने पूरा कि ये भाव का मीनिंग क्या है।
जी भैया। और भैया एक चीज अम, और पूछनी थी कि जैसे अम, ठीक है, अ, हमने अपने अंदर मुझे व्यवस्था का बोध है, सह अस्तित्व का बोध है, और हम बाहरी चीजों से डिस्टर्ब नहीं हो रहे हैं, अपना सुख हम नहीं अ, छोड़ रहे हैं, लेकिन अ, जो सामने वाले का जो प्रभाव है तो उससे ये बात तो आकलन हो जा रहा है कि सामने वाला अभी अ, उसके अंदर समझदारी नहीं है, उसके अंदर अस्तित्व का बोध नहीं है, या एक उस इक्विलिब्रियम का बोध नहीं है। तो उसमें एक ये अपने अंदर तो चिंता होती है ना कि उसको लाइन पे लेके आए या उसको ये कंटेंट हम कैसे भी समझा देते।
जी
कई बार तो मन करता है कि जैसे उसका सर खोल के नहीं, बस तुरंत ही सारा कुछ डाल देते उसके अंदर। तो अ, तो सामने वाला दुखी है ये जानते हुए हम एकदम से सुखी रहें, ये अ, मतलब शायद ये भी जिम्मेदारी का निर्वहन ठीक से नहीं हुआ।
जी जी
इस मन में आशंका हो रही थी इस इस बात को लेकर के हम बिल्कुल ठीक से रहें और सामने वाला जो भी कर रहा है और दुख में पड़ा हुआ है, तो ये चीज तो हमको थोड़ा सा चिंता में डालेगी।
जी। वही तो चिंता भी कर सकते हैं और चिंतन भी कर सकते हैं। कल भी हम लोग इस पर बात कर रहे थे, है ना।
हाँ हाँ जी जी।
चिंता करेंगे तो उसमें जो नहीं हो रहा है केवल उस पर ध्यान जाएगा। चिंतन करेंगे तो आपको दिखेगा, जैसे मैंने व्यवस्था पे ध्यान दिया है ना, तो मेरा व्यवस्था में भागीदारी के अर्थ में विचार बन रहा है, चित्रण बन रहा है, ये चिंतन है। इसी तरह से दूसरे का व्यवस्था पर ध्यान चला जाए, उसके लिए मैं क्या प्रोग्राम बनाऊँगा, अगर ये सोचेंगे तो चिंतन है। केवल यही सोचते रहेंगे कि उसका ध्यान नहीं जा रहा है, परेशान है, तो थोड़े समय बाद आप भी चिंता में ही आ जाएँगे।
हम्म।
तो बाहर व्यक्ति का ध्यान सही जगह नहीं है, वास्तविकता पे नहीं है, परिस्थितियाँ सही नहीं है, तो हमारी भागीदारी क्या है उस पर अगर हम ध्यान देंगे तो हम अपने में कंफर्टेबल बने रहेंगे, है ना। तो ये भागीदारी वाले भाग से जब स्टार्ट करेंगे तो फिर हमारे अंदर ये बात नहीं आएगी।
हम्म।
तो हमको दिखेगा भाई ध्यान जाने में समय भी लगता है और हम ध्यान दिला रहे हैं। और जब ध्यान दिला रहे हैं तो कंटेंट पे ध्यान नहीं दिला रहे हैं, वास्तविकता पे ध्यान दिला रहे हैं। हम क्या करते हैं, जो हमने डेफिनेशंस पढ़ी हैं, है ना, जो हमको कंटेंट मिला है, हम उस पर ध्यान दिलाने की कोशिश करते हैं। वो एक माध्यम है, ध्यान उसको वास्तविकता पर देना है। तो जैसे कि उस क्षण जो उसमें चल रहा है वो उससे दुखी हो रहा है, इसको आराम से वो स्वीकार लेगा। अब आप कंटेंट से बात करने जाएँगे, बताओ तुम्हारे दुख का कारण कौन है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो परेशानी होने वाला है वो तो। तो हमको वास्तविकता पर ध्यान दिलाना है और वास्तविकता पर भी स्टेप बाय स्टेप ध्यान दिलाना है, है ना। अगर हम सीधे सातवीं स्टेप पे उसका ध्यान दिलाने लगेंगे, सातवीं स्टेप पे ही इसको करने लगेंगे तो परेशान तो हो ही जाएगा, क्योंकि सातवीं स्टेप तक आते आते हम लोगों को देखिए कितना समय लग गया है, छठवीं स्टेप तक आते आते कितना समय लग गया है।
जी भैया।
है ना।
और भैया
तो वो जब बताने जाते हैं तो बहुत हड़बड़ी में बताते हैं कि कल से ये ठीक हो जाएगा।
हाँ, ये तो हड़बड़ी तो रहती है, वो भी सीखना पड़ता है कि हड़बड़ी ना करें, इस भी समय लगता है।
जी।
अच्छा भैया, जैसे कोई एकेडमिक आदमी है तो उसको तो हम बोल देंगे कि युएचवी वन तुम पहले करो, तुम तुम्हारे अंदर काफी हलचल रहती है। लेकिन जैसे जो गांव का आदमी है या जो अपने मित्रों में ही वो पता चला कि इंडस्ट्री में है और उसका सोचने का ढंग ही अलग है, तो वो लोगों तक भैया ये प्रस्ताव को ले जाने का अ, मतलब क्या तरीका हो सकता है अ, कि मतलब वास्तविकता पहुंच जाए भले ही कंटेंट बाद में पहुंचता रहे। मतलब अ,
देखिए उस पर तो बहुत सारा काम हो रहा है, हम लोग के भी में ही आपस में ही देखेंगे तो बहुत सारे लोग हैं, या कुछ लोग हैं जो गांव के लोगों के साथ भी काम कर रहे हैं, कुछ लोग हैं जो इंडस्ट्री के लोगों के साथ भी काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग एकेडमिक में भी काम कर रहे हैं। तो अपने ग्रुप में ही बहुत सारे लोग मिल जाएंगे ना, जिन्होंने गांव के लोगों के साथ काम किया, जैसे भानु जी हैं, मोती जी हैं, ये लोग ने गांव के लोगों के साथ काफ़ी काम किया है।
हम्म,
तो उसमें ये बाधा नहीं बनता है।
तो वहां मुझे लगता है बात करने का ढंग भैया अलग होगा ना एकदम से, अ, कि वास्तविकताएं तो वही।
देखिए बात तो अगर सीधी सीधी रखेंगे तो आदमी स्वीकारता है। जैसे किसी गांव वाले से भी पूछिए कि परिवार में संबंध पूर्वक जीना सह स्वीकार है विरोध पूर्वक, तो यही आंसर देगा वो,
हम्म हम्म, ये तो है।
है ना। ये तो कोई व्यक्ति हो, चाहे पढ़ा लिखा हो चाहे पढ़ा लिखा ना हो, अगर सीधे सीधे बात पूछेंगे तो आंसर सीधे सीधे वो दे पाएगा, चाहे बच्चा ही हो, भले अभी स्कूल ना गया हो। उससे पूछिए कि भाई बहनों के साथ संबंध पूर्वक जीना चाहते हो विरोध पूर्वक, सीधा सीधा आंसर देता है। लेकिन ठीक है, एक रखने का तरीका तो रहेगा ही, है ना, जब हम एकेडमी में जा रहे हैं, जब गांव वालों के साथ जा रहे हैं, तो देखिए उसमें बहुत सारे हमारे साथी हैं काम कर रहे हैं, उनके साथ आप टच में आ सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं कि कैसे रखते हैं, कितना प्रस्ताव रखते हैं शुरू में, कैसे उनका ध्यान चला जाता है।
ठीक है।
तो ये सब हम लोग आपस में सहयोग ले सकते हैं, और आप भी आसपास अगर हैं ऐसे एरिया में तो वहाँ से भी शुरू कर सकते हैं, है ना। और जितना भागीदारी करेंगे उतना ध्यान तो अपना जाता ही है।
हाँ भी हम थोड़ा सा ध्यान देते हैं।
जी भैया।
हाँ, या इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे हैं उनको क्लास में बात करनी है, जैसे वो जेई वगैरह के लिए तैयारी करते हैं, नीट के लिए तैयारी करते हैं, और कई बार उसके लिए बहुत ज्यादा ऑब्सेसिव वे में जाते हैं, तो वहाँ कैसे बात को शुरू करना है कैसे, तो कुछ तो मैं कर लेता हूँ, लेकिन ऐसा लगता है कि नहीं, अगर किसी और का भी एक्सपीरियंस साथ में मिले तो शायद अ, और बेटर वे में कम टाइम में हम लोग सही प्रस्ताव को उनके पास तक लेके जाएं।
जी जी।
तो ये हम देखते हैं जी।
जी जी। तो हम लोग, जी हम लोग ग्रुप में सब लोग जुड़े हैं, अगर भैया की कोई हेल्प कर सकता है, है ना, तो हम लोग उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं अपने एक्सपीरियंस, कैसे हम लोग ने बात को रखा है छोटे बच्चों के साथ गांव में, शहर में, मेट्रो सिटीज़ में। तो भैया को थोड़ी सी हेल्प भी मिल जाएगी, है ना। तो हमारे ग्रुप में भैया बहुत सारे लोग हैं इस ग्रुप में जिन्होंने इस अलग अलग डायमेंशन में काम कर रहे हैं, तो ज़रूर आपको कोई ना कोई मिल जाएगा।
जी भैया बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है भैया, उसमें नहीं ठीक है भैया, उससे हम संपर्क करते हैं और हम कोशिश करते हैं।
जी ठीक है भैया, ठीक है।
ठीक है, धन्यवाद भैया। नमस्ते।
नमस्ते भैया, नमस्ते।
नमस्ते भैया, सभी को नमस्ते। सर, सेशन बहुत अच्छा लगा और भाव के ऊपर जो चर्चा हुई और उसका जो अनुभव मिल पाया वो बहुत ही कारगर रहा।
जी दीदी।
और वर्कशॉप भी मेरे लिए बहुत बेनिफिट रहा उन लोगों वर्कशॉप का भी। और जहाँ पर जो मैंने भावों में संबंध और विरोध से ही शुरू करा कि अगर मैंने सम्मान को सही तरीके से ठीक ठीक आंकलन नहीं करा, कुछ मान कर चली, तभी उस भाव से ही मैं प्रभावित हुई। तो उसका जो अनुभव परिवार में मैंने करा और विश्वास और से भाई अगला भी आश्वस्त हो, मैं भी आश्वस्त हूँ उस चीज को लेकर, तो कोई एक डाउट ना रहे बीच में। तो इन भावों के ऊपर जब मैंने काम करा शुरू से, एक पहले भाव से और फिर प्रेम तक के भाव तक जब मैं पहुँची, तो वो समझ में आया कि वो मेरे लिए नहीं, वो सबके लिए एक अफेक्शन से स्टार्ट होकर और पूरे, चाहे वो प्रकृति हो, चाहे कोई भी मनुष्य हो, चाहे बच्चे हो, कॉलेज के बच्चे हो, तो वहाँ तक भी मैं उस भाव को देख पाई। और इसमें अब जब बच्चे एक्स्ट्रा क्लासेस होती हैं और फिर फिर भी परफॉर्मेंस नहीं कर पाते, तो पहले मैं बहुत अग्रेसिव हो जाती थी। अब जो एक सिचुएशन बनी है कि एक्स्ट्रा क्लासेस लेने के बाद भी वो जो एग्जाम दे रहे हैं, तो वो अभी उनकी वो कॉम्पिटेंसी लेवल ना थोड़ा सा वो समझने के लिए अभी तैयार नहीं है उनका सर। तो जब वो वो तैयारी करेंगे, एक्सटर्नल की तैयारी करेंगे, तो शायद अब उनको समझ आ जाएगा कि हाँ अब हम अपनी परफॉर्मेंस दें और अब हम लोगों को कुछ क्लियर करना है कोई एग्जाम। तो अभी उनमें कई बार सिचुएशंस ऐसी आती हैं कि अपने आप के ऊपर ही पहले वो एक्सपीरियंस कर करके देखने पर ही हम सामने वाले से एश्योर हो पाते हैं। और जब तक खुद अपने आप में हम काम नहीं करते ना, तो हमारी वो संबंध का भाव विरोध में रहता ही है।
तो वो जो विरोध जो खत्म हुआ पहले अपने लिए और फिर दूसरे के लिए, तो यहाँ पर एक हर पल और हर क्षण अपने आप को अवेयर करना बहुत मुश्किल कार्य था मेरे लिए कि इतने पुराने कि हर टाइम अपनी एक वॉइस टोन भी ऐसी थी कि उस पे भी थोड़ा सा काम करना पड़ा और अपने हर चीज के लिए अवेयर होना पड़ा। पर धीरे धीरे जैसी एक्सरसाइज होती गई वर्कशॉप में, ये मॉर्निंग सेशन में, पर सबसे ज्यादा जो मॉर्निंग सेशन में हेल्प मिला मेरे को अपने आप को डेवलप करने के लिए, तो वो बहुत कारगर रहा उस डेवलपमेंट में। फिर कभी-कभी मेरे में विरोध का भाव आते ही फिर फटाफट एकदम से अपने आप को अवेयर करना कि नहीं नहीं, यहाँ पर रुकना है, सहज होना है। तो वो सहजता आनी भी एक एक्सपीरियंस करने का भी जो यहाँ पर हम लोगों को प्रैक्टिस कराई गई मॉर्निंग सेशन में, और वो बहुत अच्छी रही। और संबंध और विरोध के भाव से ये एक दो, दो शब्द ही हैं, ये दो छोटे से शब्द है ना, संबंध और विरोध, इसी दो शब्दों ने मेरे को ऐसे लगता है मेरे लिए एक फ्लाईओवर बना दिया कि हर टाइम मैं इस चीज को देखूं कि मेरा संबंध का भाव है कि विरोध का भाव है। इस दो शब्दों से आगे मैं आगे अपने एक्सपीरियंस को लेके जा पाई और भाव को पकड़ पाई। और जैसे ही विरोध का भाव आता था, भाव भी बिगड़ता था। अब भाव बिगड़े तो सब कुछ ऐसे लगता था जो, अ, एक पुल बनाया है उस अवस्था को, अवस्था तक पहुंचने के लिए, फिर वो डगमगा रहा है। तो यहाँ पर और ये सारा एक्सपीरियंस मैंने सब, सबसे पहले अपने आप और फिर अपने परिवार के हर संबंध अनुसंबंधी के साथ ये एक्सपीरियंस करने का कोशिश करा। और फिर ये जो प्रयास रहे धीरे धीरे मॉर्निंग सेशन के, और इसमें अपने आप में तो सहजता आई, पर अपने पोटेंशियल को भी मैंने देखने की कोशिश करी कि मेरे जो चैतन्य के चित्रण में चल क्या रहा है, वो एक जो चल रहा है वो इतना ज्यादा एक एग्रेसिव पोजीशन में था कि उसको भी मैं बहुत मुश्किल से कंट्रोल कर पाई। तो वो पोटेंशियल्स को देखा कि हाँ, उस चैतन्य के चित्रण में जो मेरी चेतना है वो कहाँ तक पहुंच पा रही है। तो अब, अब आगे जो आगे का जो कि मैं अब आगे भागीदारी कैसे निभा पाऊं, तो उस, उस भागीदारी के लिए भी बीच-बीच में बहुत सारा विरोध आया।
अरे ये मेरे ये काम जो हो रहा है वो मेरे अकॉर्डिंग क्यों नहीं हो रहा, मैं ये चाहती हूँ वो और इसके अकॉर्डिंग क्यों नहीं हो रहा। यहाँ पर भी बहुत सारा मैं देखा कि अपने आप में ही एक ऐसा स्ट्रगल चला कि ये मेरे हिसाब से क्यों नहीं चलता, मैं ये चाहती हूँ। तो ये जो चाहना थी उसमें उस चाहना को भी पहचान पाना और उस पोटेंशियल से ऊपर को अपने आप को लेके आना, वो जो एक चाहना है ना वो भी वो एक कंट्राडिक्शंस लेके आती है कि ये बंदा मेरे हिसाब से ये दरवाजा क्यों नहीं बंद करा, ये ये चीज यहाँ पर ऐसे क्यों नहीं रखी, ये ऐसे नहीं। फिर मैंने देखा पहले मैं उस मेरा जितना ध्यान है वो सब बाहर की तरफ ही है, तो बाहर की तरफ ना करके अंदर की तरफ जब मैंने देखा अपने आप को, तो फिर खुद थोड़ा बता कि सहज होना कि हाँ जब समय आएगा तब ये काम हो जाएगा अपने आप, और मैं करूँगी शायद मेरे कोई वन ऑफ द एग्जांपल देख के शायद दूसरा भी वो काम करने की कोशिश करे। और ऐसा बदलाव बहुत जगह देखा मैंने कि मैंने मेरे को क्यों ही कहना है किसी को कि हाँ मैं अपनी भागीदारी निभाऊं, तो शायद कोई दूसरा भी उस भागीदारी को देखकर थोड़ा सा फर्क पड़े। तो ऐसा देख दिखा कि पहले मेरे अपने आप में बदलाव आया तो बाहरी वातावरण में अपने आप ही वो बदलाव होने लगा। ये एक ऑटोमेटिक जो एक चेंजेस मैंने देखे अपनी फैमिली में, और और कुछ ऐसी भी सिचुएशंस आई, एक म्यूजिक को लेकर बहुत ज्यादा मेरा कंट्राडिक्शन था अपने आप में कि आ, आ, किसी को एक जो धुन पसंद है, म्यूजिक पसंद है, उसके लिए भी सर जब पिछली बार एक्सरसाइज हुई आपने भी मेरे को बताया कि जब हम अपने आप में स्वयं में सहज होते हैं तो हमें बाहरी प्रभाव बिल्कुल भी प्रभावित नहीं करता। और ये जो प्रभाव है जो स्वभाव में आना, ये भी बहुत बड़ी बात। तो प्रभाव से प्रभावित नहीं होना, अपने भाव को सही रखना, इन चीजों को देखकर भी, इन चीजों को समझ कर भी बहुत ज्यादा अपने आप में बदलाव आया कि ऐसे लगता था कि जैसे म्यूजिक ज्यादा सुनने से मेरे सर में कुछ ऐसा कुछ फट जाएगा दिमाग। तो फिर आपने मेरे को एक बारी जब समझाया कि जो लोग रेलवे स्टेशन के पास सोते हैं तो कितनी ट्रेनें आती हैं वो सोई रहते हैं, उन पे कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता। तो इस तरीके से जब मैंने अपने आप को, अपने भाव को सहज करने की कोशिश करी, तो मैंने अपने आप को पाया कि कुछ भी बाहर हो रहा है मेरे को कोई फर्क ही नहीं पड़ता। कोई म्यूजिक, अगर वो निर्णय मेरा ही है, मेरा सेल्फ ही वो निर्णय ले पा रहा है, और कि मैं बाहर से प्रभावित नहीं होना, मैं अपना काम कर रही हूँ, कोई कुछ भी कर रहा, पता ही नहीं चल रहा कि बाहर कौन आया कौन गया है। और उसको फिर मैं अपने आप को भी एक इंजॉय कर पाई, क्योंकि वो जो एक फैक्ट्स को मैं अपने आप में, रियलिटी को अपने आप में देख पाई कि ये एक वास्तविकता है, इस वास्तविकता को पहचानना है मेरे को अपने सेल्फ में कि बाहरी प्रभावों से प्रभावित नहीं होके सहज होना है। मैं ही सीयर हूँ, मैं ही डूअर हूँ और मैं ही इंजॉयर हूँ। और वहां पर मैंने अपने आप को बहुत इंजॉय करा जब बाहर से प्रभावित नहीं होके मेरे भाव में कोई बदलाव नहीं आया। तो इतनी बात मैं आपके साथ शेयर कर पा रही हूँ, तो इसमें देखिए कि मेरे में कहाँ कहीं कोई चूक हो रही है। बस मेरा एक यही छोटा सा प्रश्न है कि और कहाँ पर मेरे को अपने आप में चेंजेस करने हैं सेल्फ के लिए, कि वो एक ऐसी पोजीशंस में आ जाए कि मैं बिल्कुल एक तरीके से अपनी भागीदारी निभाने के लिए प्रयास कर सकूं। सर बस मेरा यही क्वेश्चन।
जी दीदी, काफ़ी है ना डिटेल में आपने अपनी बात को रखा है और एक एक घटना से जोड़ के जो आप बता पा रही हैं ये काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी प्रेरणादायी शेयरिंग है कि कैसे आप रिएक्शन से शुरू कर से रिस्पॉन्स में आना है ना, और बाहर की घटनाओं का अपने ऊपर प्रभाव देखना, और जब मैं स्वयं भाव में हूँ तो मैं बाहर की चीज़ों को कैसे डील कर रहा हूँ, ये डिफरेंस को देख पाना। तो ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि हम इन दोनों बातों में अगर डिफरेंस करके देख पा रहे हैं तो काफ़ी अच्छा है दीदी, है ना। काफ़ी अच्छी शेयरिंग रही आपकी, स्टेप वाइज शेयरिंग रही, है ना, पूरे प्रोसेस में हेल्पफुल शेयरिंग है कि तो इसके लिए कॉन्ग्रेचुलेशन आपको, है ना, आपने काफ़ी अच्छी यात्रा की है। और अभी तो मैं इतना ही कहूँगा कि आपका ध्यान ऑलरेडी जा ही रहा है काफ़ी। जितना हम और अपनी कॉन्शियसनेस में सूक्ष्मतम क्रियाओं पर हम ध्यान देंगे और जितना गहराई से उसको देखना शुरू करेंगे तो बाहर हमारा इंटरेक्शन उतना ही फाइन होता जाएगा, है ना। तो एक्चुअली में बाहर फाइन नहीं हो रहा है क्योंकि अंदर फाइन नहीं है। तो जितना जितना गहराई से, जितना जितना सूक्ष्मता से हम अपने निर्णय, निर्णय के पीछे के आधार, है ना, आधार के पीछे की मान्यता को देख पाना, फिर समझ पर ध्यान जाना, फिर उसके आधार पर मान्यताओं को रिजॉल्व करना, जितना ये गहराई से काम करेंगे सामान्य से सामान्य स्थिति में और असामान्य स्थिति में भी, उतना ही बाहर हमारा इंटरेक्शन फाइन होता जाएगा, है ना?
हाँ।
तो बाहर बेसिकली जो हम इंटरेक्शन कर रहे हैं वो तो इसी बात पे ही है कि अंदर हम कितना सूक्ष्म हुए हैं। अगर अंदर हमारा सूक्ष्म क्रियाओं पर ध्यान नहीं गया है, स्थूल क्रियाओं पर ही बहुत ज़्यादा चल रहा है अभी, तो बाहर भी हमारा इंटरेक्शन वैसे ही होता है।
तो आपकी शेयरिंग से बात तो दिखती है कि आप अपने में काफ़ी ध्यान दे रहे हैं, अपनी कॉन्शियसनेस में काफ़ी ध्यान दे रहे हैं, और यही सब हमको करना भी है। और देखिए पूरे अस्तित्व का देखेंगे अगर, है ना, जो अस्तित्व पूर्वक है उसमें चैतन्य इकाई को अगर देखेंगे तो चैतन्य इकाई के लिए भी यही स्कोप ही है कि अस्तित्व को समझा जाए, समझ के उसके अकॉर्डिंग भाव रखा जाए, उस भाव से विचार किया जाए, उस विचार से हमारा व्यवहार कार्य हो। इस सीक्वेंस से अगर हम चलेंगे तो बाहर जो भी हम व्यवहार कार्य करेंगे वो ज़्यादा फाइन होगा और सेटल्ड होगा, है ना, बाहर से अप्रभावित हुए हम कर पाएँगे। तो अच्छी बात है, हम सबके लिए आपकी ये शेयरिंग काफ़ी लर्निंगफुल रही है कि हम लोग और अपनी कॉन्शियसनेस पर ध्यान दें, है ना, और इस बात को देख पाए कि जब मेरे भाव स्थिर होते हैं तो मैं बाहर कैसे इंटरेक्शन होता है, जब मेरा भाव स्थिर नहीं होता है तब बाहर कैसे इंटरेक्शन हो रहा होता है। तो जितना गहराई से हम इसको देख पाएँगे उतना ही हमारा मोटिवेशन बनेगा कि अपने ऊपर काम करके और सूक्ष्मता से देखकर बाहर चीज़ों को और रिफाइन किया जा सकता है, और वो हो जाएगा अपने आप ही। तो बाहर रिफाइन होना ये तो आउटकम है, अंदर जाना है ये बात सही से अपने में क्लियर हो जाए। जी दीदी।
धन्यवाद सर।
नमस्ते भैया।
नमस्ते भैया, नमस्ते।
भैया एक प्रश्न है भैया, हम वो जो हम ऑब्जर्वेशन करते हैं भैया, ऑब्जर्वेशन ऑफ सेल्फ और ऑब्जर्वेशन ऑफ ब्रीदिंग और ऑब्जर्वेशन ऑफ फीलिंग, तीनों में फर्क है भैया?
जी।
क्या ये अलग अलग है तो प्रायोरिटी हायरार्की कौन सा पहला आता है? सभी एक ही है भैया सेल्फ एक्सप्लोरेशन में देखिए तो observation of self, observation of feeling, observation on breathing, इतने प्रश्न है।
देखिए भैया, हाँ जी जी, मैं उसको रिस्पॉन्स कर देता हूँ अपनी तरफ से।
ठीक है।
देखिए अल्टीमेटली तो देखेंगे तो भाव के स्तर पर जाकर ही, है ना, हमारा सुख दुख तय हो रहा है। तो भाव अगर सहअस्तित्व के अर्थ में बना रहता है तो हम कंफर्टेबल रहते हैं, भाव अगर सहअस्तित्व के अर्थ में नहीं बनता है हम अनकंफर्टेबल होते हैं। अब यहाँ तक पहुँचने के लिए, है ना, यहाँ तक पहुँचने के लिए कॉन्शियसनेस में जाना, कॉन्शियसनेस में फिर आशा को देखना, फिर विचार को देखना, फिर उसके पीछे के भाव को देखना, फिर संस्कार को देखना, है ना, फिर जो देखने की वस्तु है उस पर ध्यान जाना।
हाँ।
तो प्रक्रिया तो यही है। अब इसमें बात यह है कि हम कहाँ से ऑब्जर्व करके शुरू करेंगे,
हाँ भैया, भैया स्टार्ट कहाँ होना है?
है ना। तो अगर हमारा कॉन्शियसनेस पे सीधे सीधे ध्यान नहीं जाता है तो एक विधि ये भी रही है कि हम ब्रीथिंग से स्टार्ट करें।
तो आप ब्रीथिंग को ऑब्जर्व करिए ना, एक विधि दी है, एक मेथोडोलॉजी दी है कॉन्शियसनेस तक जाने की।
ओके।
ब्रीथिंग से ध्यान दीजिए।
ये ये निचला स्तर है भैया ये? निचला स्तर से ऊपर निचला स्तर है ब्रीदिंग।
हाँ, निचला और ऐसा नहीं बोलते हैं, ये स्थूल से सूक्ष्म की तरफ है, ऐसे बोल सकते हैं। निचला से फिर अदरवाइज जाता है कुछ, है ना।
हाँ हो हो हाँ।
तो हम या तो सीधे सीधे सूक्ष्म सूक्ष्म पर ध्यान दें, यानी कि कॉन्शियसनेस पर ध्यान दें, और उसमें जो सूक्ष्मतम क्रियाएँ हैं उस पर हमारा ध्यान चला जाए। तो इस, ये जो हम एक्सरसाइज कर रहे हैं मॉर्निंग एक्सरसाइज, इसमें यहीं से स्टार्ट कर रहे हैं कि एक स्थूल शरीर है, फिर देखेंगे चैतन्य इकाई है जो स्थूल से सूक्ष्म है, है ना।
हम्म।
हम सीधे सीधे उस पर ध्यान देना चालू करें, फिर हमारा आशा पे ध्यान जाएगा, फिर विचार पे ध्यान जाएगा, फिर भाव पे ध्यान जाएगा, फिर उसके पीछे के संस्कार पे ध्यान जाएगा। ऐसे करते करते हमारा जो देखने का पोटेंशियल है वहाँ तक हम पहुँच जाए, और जब वहाँ से देखेंगे तो पूरा अस्तित्व, अस्तित्व, व्यवस्था, व्यवस्था का बोध, ये सब होने लगता है। एक ये वे है। लेकिन अगर हम अभी सूक्ष्म से स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं, है ना, चैतन्य इकाई से स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं, और हमारा अभ्यास बहुत स्थूल को ही देखने का है, तो एक मेथडोलॉजी ये भी ली गई है कि आप स्थूल से स्टार्ट करिए।
हाँ भैया।
तो स्थूल में क्या है? शरीर है। शरीर में क्या है? ब्रीथिंग हो रही है। आप ब्रीथिंग पर ध्यान दीजिए, ब्रीथिंग को भी देखेंगे और सूक्ष्म होती जाएगी,
हम्म।
है ना। और ब्रीथिंग को जैसे जैसे ध्यान देंगे और सूक्ष्म ब्रीथिंग देख पाएँगे, फिर और सूक्ष्म ब्रीथिंग देख पाएँगे, उसमें भी सूक्ष्मता बढ़ेगी।
हाँ।
और एक समय पर आपका ध्यान जाएगा इस पे कि हमारे पास कॉन्शियसनेस भी है, भाई चल तो कॉन्शियसनेस पे ही रहा है।
हाँ भैया।
तो सूक्ष्मता बढ़ाने की बात है। तो चाहे स्थूल को देखते हुए सूक्ष्म हो जाइए और फिर कॉन्शियसनेस पे चले आइए, या सीधे सीधे कॉन्शियसनेस को देखना स्टार्ट करिए और फिर और सूक्ष्म हो जाइए। तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे वो एक इम्पोर्टेंट बात है। तो जो लोग चैतन्य इकाई में होने वाली क्रियाओं को सीधे सीधे नहीं देख पा रहे हैं, इवन स्थूल क्रियाओं को भी नहीं देख पा रहे हैं, तो उनके लिए फिर स्थूल से स्टार्ट करते हैं कि शरीर पे ध्यान दो, फिर ब्रीथिंग पे ध्यान दो, ब्रीथिंग को और शार्पन करते जाओ, है ना। फिर आपका चैतन्य पर ध्यान जाएगा, फिर चैतन्य में क्रियाएँ चल रही हैं, फिर आशा पे ध्यान जाएगा, फिर विचार पे ध्यान जाएगा, फिर भाव पे ध्यान जाएगा, फिर संस्कार पे ध्यान जाएगा, फिर जो देखने वाला है उस पर ध्यान जाएगा, वहाँ से फिर पूरा अस्तित्व व्यवस्था, व्यवस्था के अर्थ में भागीदारी में चिंतन में जाएगा। तो ये एक वे है।
हाँ भैया।
तो डिफरेंस के रूप में देखेंगे जो आप पूछना चाह रहे हैं वो इतना ही है कि हम स्थूल से शुरू कर रहे हैं कि सूक्ष्म से शुरू कर रहे हैं।
कौन सा शॉर्ट है भैया? <laughs>
वही ये डिपेंड करेगा क्या हमारी स्थिति है।
हाँ प्रेजेंट से
लेकिन इजी तो यही लगता है कि सीधे सीधे हम निर्णय ले रहे हैं तो हमारे में कुछ क्रियाएँ चल रही हैं, उस पर ध्यान देना चालू किया जाए।
देखना है। हम्म,
है ना। तो वो स्थिति पर डिपेंड करेगा, जिसकी जैसी स्थिति है वो वहाँ से शुरू कर पाएगा।
हाँ भाई।
तो ये कह देने से भी कि ये शॉर्ट कौन सा है हम चले जाएँगे, ऐसा नहीं है। अगर हमारी उतनी योग्यता है तो हमारा कॉन्शियसनेस पर ध्यान जाने लगेगा, नहीं बनी है तो स्थूल से शुरू कर देते हैं, सही से शुरू कर देते हैं।
थैंक यू बहुत बहुत बहुत
तो स्थिति की बात है भैया। जी भैया
थैंक यू।
ठीक है, तो मैं एक बार फिर से बात को समाप्त कर देता हूँ। हमारे पास अभी तीन चार मिनट हैं। तो हम लोग ये बात कर रहे हैं कि स्टेप फाइव, फोर और फाइव को अगर देखेंगे तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण स्टेप है, क्योंकि यहाँ से हमको ये तय हो रहा है कि अब हमको वास्तविकताओं को समझना मेरी आवश्यकता बन गया है, है ना। आवश्यकता इसलिए बन गया है क्योंकि अगर इसको हम नहीं समझ पा रहे हैं तो हमारे निर्णय फिर कुछ भी हो जा रहे हैं, अन्यथा निर्णय हो जाता है, अन्यथा भाव आ जाता है, और हमारी जो चाहना है निरंतर सुखपूर्वक जीने की, वहाँ तक हम पहुँच नहीं पा रहे हैं। तो इसके पीछे ऑब्स्टिकल देखेंगे तो ऑब्स्टिकल यही निकल के आ रहा है कि हम जब निर्णय ले रहे हैं तो समझ के अभाव में कुछ मान लिया है, उस मानने के आधार पर निर्णय हो रहा है। तो इस अर्थ में देखेंगे तो स्टेप फाइव में ये बात बिल्कुल क्लियर आती है कि अब समझना मेरी आवश्यकता है। तो समझने जाएँगे तो क्या समझने जाएँगे? सहअस्तित्व को समझेंगे, व्यवस्था को समझेंगे, संबंध को समझेंगे। तो सिक्स स्टेप को देखेंगे, है ना, सिक्स ए और बी को मिलाकर, तो अब ये निकल के आ रहा है कि सहअस्तित्व के अनुभव की आवश्यकता है, संगीत व्यवस्था के बोध की आवश्यकता है, और संबंध और संबंध में अपनी भागीदारी की चिंतन की आवश्यकता है। अब ये मेरी आवश्यकता हो गया है, इसलिए मुझे इस पर ध्यान देना आवश्यक हो गया है, इसलिए मुझे समझना अब जरूरी हो गया है, क्योंकि अब मेरी आवश्यकता हो गया है तो अब मैं ध्यान देना चालू करूँगा सहअस्तित्व, व्यवस्था और संबंध पर, है ना? और जैसे जैसे इस पर ध्यान जाएगा वैसे वैसे हमारे में जो अन्यथा मान्यता आ गई है वो अन्यथा मान्यता लूज होगी, है ना? तो जैसे जैसे हम सहअस्तित्व पर ध्यान देंगे, व्यवस्था पर ध्यान देंगे, संबंध पर ध्यान देंगे, अब हमारे में जो अन्यथा संस्कार बना हुआ है वो धीरे धीरे इवेल्युएट होगा इस सही के अर्थ में, और वो लूज होगा। और जैसे जैसे लूज होगा हम कंफर्टेबल होंगे, हैं, अपनी ही मान्यताओं के बोझ से मुक्त होंगे। और हमारे में जो भाव में अनिश्चितता भी बन रही है वो धीरे धीरे निश्चितता की तरफ बढ़ने लगेगा। तो जब हमारे संस्कार ठीक से एवेल्युएट हो जाएँगे तो भाव में निश्चितता आ जाएगी। अब हमारे जो भाव बनेंगे वो अस्तित्व से बनेंगे, व्यवस्था के अर्थ में बनेंगे, संबंध के अर्थ में बनेंगे। तो इस अर्थ में जब भाव बनेंगे और उससे जो हमारी कल्पनाशीलता में विचार है ना फैलेगा, उसके हम कंफर्टेबल बने रहेंगे। फिर अब भागीदारी के अर्थ में कुछ करना है, उसको विचारों में हम चलाएँगे तो इससे हम थकेंगे नहीं, इससे आराम में बने रहेंगे, क्योंकि हम पूरी व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए विचारों को फैला रहे हैं। फिर ये विचार जो फैला रहे हैं इसको पूरा करने के लिए हम कुछ सिलेक्शन करेंगे, है ना। फिर जो सिलेक्शन करेंगे वो व्यवहार कार्य के रूप में आएगा बाहर, और वो फाइन होगा, ये एक वैभव के रूप में आएगा, वो एक सहज रूप में आएगा। तो जितना हम अंदर सूक्ष्म होते जाएंगे, जितना हम अंदर वास्तविकताओं को समझते जाएंगे, बाहर जो निकल के चीज़ें आएंगी व्यवहार कार्य में, है ना, वो एक वैभव के रूप में आता जाएगा। ये वैभव के रूप में आता जाएगा और जितना वैभव के रूप में आएगा उतना हमारी भागीदारी सहज रूप में बढ़ती जाएगी। लेकिन अगर ये वाला पार्ट पूरा नहीं हुआ, समझ वाला पार्ट ठीक से, तो जो वैभव के रूप में आना है उसको हम आशा के रूप में बना लेते हैं, और उसको आशा के रूप में बना लेते हैं तो अपने ऊपर भी दबाव रहता है, और फिर हम जो साथ में रह रहे हैं उन पर भी दबाव बनता रहता है कि तुम सही जी क्यों नहीं रहे हो। तो इसीलिए इस पूरे प्रोसेस को देखेंगे स्टेप वन से लेकर स्टेप सिक्स तक जो हमने बात की है, है ना, ग्रेजुअली हम सूक्ष्मतम क्रियाओं में जा रहे हैं, सूक्ष्म से सूक्ष्म क्रियाओं की तरफ बढ़ रहे हैं, और जितना अंदर बढ़ रहे हैं उतना ही बाहर चीज़ें ठीक होती जाएंगी, क्योंकि निर्णय तो अंदर ही ले रहे हैं, किसी मान्यता के आधार पर ले रहे हैं। अब वो सही के अर्थ में इवेल्युएट हो जा रही है, तो बाहर जो रिफ्लेक्शन आएगा वो भागीदारी के अर्थ में ही आएगा, और उसमें हम पूरे प्रोसेस में कंफर्टेबल बने रहेंगे। तो इतनी बात हम लोग कर रहे हैं स्टेप वन से लेकर सिक्स तक में, है ना। तो इसके साथ हम लोग इस होमवर्क को भी कर रहे हैं कि हम लोग देखें कि हर पल हर क्षण हमारे अंदर संबंध का भाव बना रहता है कि नहीं बना रहता है। जब संबंध का भाव बना रहता है तब मैं बाहर इंटरेक्शन करता हूँ तो क्या होता है, जब संबंध का भाव नहीं बना रहता है फिर इंटरेक्शन करता हूँ तो क्या रहता है, है ना। या संबंध का भाव बना हुआ है और बाहर कोई व्यक्ति ठीक व्यवहार नहीं कर पा रहा है तब मेरा रिफ्लेक्शन क्या आता है, और जब विरोध का भाव बना है और बाहर व्यक्ति ठीक नहीं कर पा रहा है तो मेरा क्या रिफ्लेक्शन आता है। ये सबको डिफरेंस को अगर हम देख पाएंगे तो हम देख पाएंगे कि मेरे में अगर भाव सही है तो हम बाहर ज़्यादा फाइन तरीके से इंटरेक्शन कर पाते हैं, भागीदारी के अर्थ में सोच पाते हैं। अगर मेरे में भाव ठीक नहीं है तो हमारा ध्यान कमियों पे जाता है, फिर हम शिकायत के रूप में बाहर आते हैं, है ना। तो ये पूरे होमवर्क को हमको करते रहना है हर पल हर क्षण, सामान्य से सामान्य घटना में भी, सामान्य परिस्थितियों में भी, और जब परिस्थितियां मेरे अनुकूल नहीं है तब भी। तो जितना हम इसको गहराई से करेंगे उतना ही बाहर हम सहज रूप से रिफ्लेक्ट होंगे। ठीक है, तो आज के लिए हम लोग यहीं रोक लेते हैं, कल हम लोग इस पर फिर से बात करेंगे।